हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, आज आपसे कुछ एकदम अलग टॉपिक पर डिस्कस करूंगा, UPTET/CTET मनोविज्ञान ट्रिक के बारे में। जी हाँ, मनोविज्ञान की जब भी बात आती है तो बस तीस प्रश्न ही नहीं रहते हैं, पेडागॉजी तक स्तर पर हमको समझना पड़ेगा कि पूरे पांच खंड में UPTET/CTET में तीस प्रश्न हर एक खंड में कि पंद्रह प्रश्न पेडागॉजी के रहते हैं, यानी कि टोटल अगर पंद्रह गुणे पाँच कर दें तो पचहत्तर प्रश्न आपके पेडागॉजी से रिलेटेड हो गए, और फिर ये तीस में से पंद्रह मनोविज्ञान के, यानी कि टोटल नब्बे प्रश्न आपके हैं जो आप इन पांच ट्रिक से अपने हाथ में कर सकते हैं मित्रों, बिल्कुल। और सिर्फ और सिर्फ ये पांच ट्रिक और नंबर पूरे, कोई नहीं बताएगा आपको क्यों, इसका रीज़न भी है कि ये वैलिड चीज़ें हैं और लोगों को अपना जो भी चीज़ है तो ये इस पर फोकस करना हर एक व्यक्ति को इन पांच ट्रिक पर, और आप खुद बोलेंगे कि ये बिल्कुल सेटिस्फैक्ट्री ट्रिक है और ये एक्सपीरियंस से आया, कई सालों के आप लोगों को टीच करने के बाद, सारे पेपर्स को सॉल्व करने के बाद ये पांच ट्रिक निकल कर आए हैं। तो मनोविज्ञान में आप तीस में से तीस और बाकी के खंडों में पूरे पंद्रह में से पंद्रह आप जरूर हासिल करेंगे इस पांच ट्रिक से। चलिए देर न करते वीडियो शुरू करते हैं। अगर चैनल पर हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पूरी लाइव क्लासेस की शेड्यूल हमारे यहाँ प्रत्येक दिन लाइव क्लासेस चलती है जो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मित्रों, जब UPTET/CTET एग्जाम की बात आती है तो हमारे मन में एक ही चिंता रहती है, क्या? वो है मनोविज्ञान, साइकोलॉजी, शिक्षण शास्त्र, है ना। नाम अलग अलग है लेकिन अंक सब एक नंबर सॉलिड हर एक प्रश्न का देंगे। तो मनोविज्ञान में पूरे अंक पाने के सबसे आसान ट्रिक के बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो मनोविज्ञान में देखिए, पहला सेक्शन UPTET/CTET में मनोविज्ञान के तीस प्रश्न होते हैं जिसके तीस अंक होते हैं, ठीक है ना। ये पहला चीज। हर भाग में पंद्रह अंक के पंद्रह प्रश्न आते हैं पेडागॉजी से रिलेटेड। तो ये पांच भाग टोटल होते हैं, टोटल अंक हो गए पचहत्तर अंक, और इसमें इसका भी हमने जोड़ दिया है पंद्रह, तो और बाकी के रिमेनिंग पंद्रह, यानी टोटल नब्बे अंक आप इन पांच ट्रिकों से आप हासिल कर सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की, वीडियो शुरू करते हैं और हर एक ट्रिक को बहुत ही गंभीरता से हम लोग समझेंगे। चलिए, पांच trick, hundred percent result. Trick number one, हमेशा शिक्षक बनकर ही प्रश्नों को पढ़ें। अब आप बोलेंगे कि ये क्या बात है, हम शिक्षक बने नहीं और आप बोल रहे हैं शिक्षक। यही तो कन्फ्यूज़न है आप लोगों के अंदर। आप खुद अपने आप को शिक्षक कभी नहीं समझेंगे और प्रश्न टैकल करेंगे एक छात्र बनकर, एक स्टूडेंट बनकर, तो वहीं हम लोग गलती कर जाते हैं। क्या गलती करते हैं कि शिक्षक हमेशा छात्र का भविष्य तय करता है, शिक्षक हमेशा जो भी चीज़ डील करता है वो छात्र को ध्यान में रखकर करता है, है ना। तो शिक्षक बनकर जब भी आप ऑप्शन चूज़ करेंगे, अब ये सोचिए आप शिक्षक हैं, या आप घर के एक बड़े बुजुर्ग हैं, माता पिता हैं अपने बच्चे के, तो अपने बच्चे के लिए हमेशा सही चीज़ सोचेंगे कि गलत चीज़ सोचेंगे? सही चीज़ सोचेंगे ना। यही है पेडागॉजी का सबसे पहला रूल और सबसे पहला ट्रिक यही है कि जब भी प्रश्न को पढ़िए तो हमेशा शिक्षक बन जाइए। और आप शिक्षक ही तो हैं, बस आपको ये UPTET CTET क्वालिफाई करना है और आप शिक्षक के लिए एलिजिबल कैंडिडेट हो जाएंगे, क्राइटेरिया पूरी फुलफिल हो जाएगी। सो फर्स्ट ट्रिक, हमेशा शिक्षक बनकर प्रश्नों को पढ़ना। चलिए ट्रिक number two, ट्रिक number two कहती है कि छात्र और बच्चे को हमेशा केंद्र में रखकर ही प्रश्नों के ऑप्शन पढ़ें। आपने बोला ये कैसा बात है? बात ये ऐसा है कि सिद्धांत तो ढेर सारे हैं हमारे पास, इन सिद्धांतों को, इन सारे प्रिंसिपल को, इन सारे शिक्षण सूत्रों को लागू तभी माना जाएगा और तभी सही तरीके से इसका फॉलो होगा, चयन होगा। कब? जब छात्र बीच में इसको रखकर, छात्र को हमेशा दिमाग में रखकर आप सारी चीज़ों का चयन करें। ऐसा ना हो कि आप प्रिंसिपल सिद्धांत इतने हाई फाई डील कर लें और छात्र उसके लिए एलिजिबल ही ना हो, तो कोई मतलब नहीं है आपके इन सारे शिक्षण सूत्रों का, इन सारे आपके मूल्यांकन विधियों का कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। तो हमेशा याद रखें कि छात्र बच्चे को हमेशा केंद्र में रखकर ही प्रश्नों का ऑप्शन आपको पढ़ना है। जैसे आपने कुछ ऑप्शंस पढ़े, कुछ आप अब जैसे ये प्रश्न आपके समक्ष है, ठीक है ना। प्रश्न देखिए, मूल्यांकन विधि का चुनाव करते समय शिक्षक को किस बात का ध्यान रखना चाहिए। अब यहाँ आपने आप अपने अपने हिसाब से छात्र को दिमाग में नहीं रखा, आपने बोल दिया कि मूल्यांकन साधन वैध होने चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। कभी भी नहीं माना जाएगा, कभी भी नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि जब तक छात्र की रुचि रहेगी नहीं आपके मूल्यांकन में, वो उसमें पूरे मन से पार्टिसिपेट ही नहीं करेगा, तो आपको मूल्यांकन का रिजल्ट हमेशा एरर लेस आएगा, आ, माफ करिए एरर फुल आएगा, उसमें एरर रहेगा ही रहेगा। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है ना। तो मूल्यांकन विधि या कोई भी चीज़ हो आपका, छात्रों की रुचि का छात्र हमेशा उसमें सक्रिय भागीदारी निभाए, उस ऑप्शन को हमेशा सही मानिएगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट उसका ऑप्शन सही होगा। ये हमारा ट्रिक नंबर टू थी, ठीक है। तो ट्रिक नंबर टू समझ में आ गया होगा, छात्र या बच्चे की हमेशा केंद्र रखकर ही आपको प्रश्नों के ऑप्शन पढ़ने हैं और उनका चयन उनके अनुरूप करना है। ऑप्शन नंबर तीन या ट्रिक नंबर थ्री क्या है, निगेटिव या नकारात्मक जो भी ऑप्शन रहते हैं उसको सबसे पहले आपको काट देना है, क्रॉस कर देना है, उसको तुरंत हटा देना है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जैसे चार ऑप्शन आपके समक्ष है, निगेटिव स्टेटमेंट आपने हटा दिया तो आपके ऑप्शन कम हो गए, यानी आपके सही आंसर होने के ऑप्शन बढ़ गए हैं, परसेंटेज आपके बढ़ गए हैं कि पहले क्या था, पहले था चार ऑप्शन, यानी कि पच्चीस परसेंट आपका चांस है कि कोई एक ऑप्शन सही होगा। एक हटा दिया, ये प्रश्न बढ़ के तैंतीस परसेंट हो गया। एक और हटा दिया, पचास फिफ्टी फिफ्टी, या सही या गलत ऐसे हो जाएगा, है ना। तो निगेटिव स्टेटमेंट और ऑप्शन के निगेटिव स्टेटमेंट को हटाने की विधि सबसे इंपॉर्टेंट होती है। कैसे, कुछ आपको एग्जांपल देता हूँ।
तो चलिए एक प्रश्न देखता हूँ। ये एक प्रश्न है, दर्श एक बालक है, उसको गणित सीखने में कठिनाई होती है, ठीक है ना। तो उसकी समस्या का समाधान आप कैसे करेंगे? अब यहाँ पे देखिए निगेटिव स्टेटमेंट की बात कर रहा हूँ, यहाँ लिखा है दंड देना, और N C F R T सरकार सब विशेष जोर दे रही है कि अब बालक के ऊपर आपको दंड आरोपित नहीं करना है, मारना नहीं है, दंडित नहीं करना है। तो ये ऑप्शन आप रखेंगे, तुरंत इसको निगलेक्ट कर देंगे। अधिक गृह कार्य देना, क्यों अधिक गृह कार्य देंगे हम? उसको कठिनाई हो रही तो उसको हम समझने की कोशिश करेंगे, गृह कार्य और बढ़ा देंगे उसका होमवर्क। तो ये भी निगेटिव स्टेटमेंट, निगेटिव स्टेटमेंट हमेशा हटाना है, ठीक है ना। अब बचा दो चीज़, एक उपहार देना, एक कारण जानना। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ आपने हटा दी तो आपके पास दो ही ऑप्शन बचे ना, इन दोनों के तो अब सवाल ही नहीं उठता है कि सही हो। अब आपको इन दो ऑप्शन, तो आपकी कठिनाई जो है वो सॉल्व हो गई नहीं हो गई। तो हमेशा याद रखिए निगेटिव स्टेटमेंट हमेशा क्रॉस कर दीजिए, उसको एकदम मतलब ऐसा कर दीजिए गायब हो जाए वो, बस हमारे पास दो ही ऑप्शन है इस प्रश्न का, ठीक है ना। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, और हर एग्ज़ाम में मैं इस सारे एग्ज़ाम से पहले सब मित्रों को यही बताता हूँ, जितने भी लोग आज तक एग्ज़ाम देने आए हैं, मैंने तीन बार लगातार इस चीज़ों को प्रैक्टिस आप लोगों को करा रहा हूँ हर साल आपके एग्ज़ाम के पेपर से पहले, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले ट्रिक पर चलते हैं। ट्रिक number four, trick number four क्या कहती है कि अधिकतर बड़े ऑप्शन के सही होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि वहीं सही होते हैं, लेकिन ये और ट्रिक मैंने क्यों रखा है इसमें तब कि मैक्सिमम अगर आप एक्सपीरियंस करेंगे, हालांकि हम लोग ढेर सारे लाइव क्लासेस में ये सारी चीज़ें डिस्कस करते ही करते हैं, लेकिन आप अधिकतर पाएंगे क्या कि किसी ऑप्शन में इस ट्रिक को रखने का मेरा मेन उद्देश्य था कि जब आपके पास समय कम हो, पहली बात समय कम हो और आपको ऑप्शन लगाने ही लगाना क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। तो जब भी जाइए, प्रश्न आप नहीं टैकल कर रहे हैं, जल्दी से देख रहे हैं कि अब कॉपी छीनने वाली है, ओएमआर शीट सबमिट होने वाली है, तो बड़ा ऑप्शन जो उस प्रश्न का हो तुरंत उसका गोला भर दीजिए। 99 नहीं परसेंट बोल रहा हूँ, 100% उस प्रश्न के ऑप्शन की होने की हमेशा मैक्सिमम चांसेस होते हैं बड़े ऑप्शन सही होने के। लेकिन फिर बोल रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं कि वो सही हो हर बार, लेकिन मैक्सिमम केसेस में वो सही होते हैं, ठीक है ना। चलिए जैसे अभी आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ। एग्जाम्पल देखिए, अजीत कमज़ोर वर्ग का बालक है। यहाँ पर कमज़ोर वर्ग का तात्पर्य क्या है? अब देखिए चार ऑप्शन आपके समक्ष हैं, देखिए चार ऑप्शन हैं। सबसे बड़ा, अब जैसे यही आपको टिक लगाना था, लास्ट में बचा यही पहला वाला प्रश्न हम छोड़ने वाले थे, तुरंत ओ एम आर सबमिट हो रही है, बस मेरा ही नंबर है, तो डी ऑप्शन को मैं गोला भर दूंगा और सबमिट कर दूंगा। अब मैं आराम से देखूंगा कि डी ऑप्शन सही है कि नहीं। तो डी ऑप्शन देखिए, ऐसे अभिभावकों के बालक से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा के वार्षिक आय की सीमा से नीचे के वर्ग में आते हैं, हंड्रेड परसेंट करेक्ट है ये, ठीक है ना। तो इस चीज़ को फॉलो करिए, आप बिल्कुल लाभ में रहेंगे। चलिए आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट और most awaited trick number five पर, सिद्धांत पर जब भी प्रश्न आए तो हमेशा याद रखिए इन्हीं चार मनोवैज्ञानिकों से मैक्सिमम बार प्रश्न आते हैं। कौन से चार मनोवैज्ञानिक हैं? एक हैं थार्नडाइक, एक हैं जीन पियाजे, एक हैं कोहलबर्ग और एक हैं वाइगोत्स्की। तो ये चार जो मनोवैज्ञानिक हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके, थार्नडाइक, जीन पियाजे, कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की। मैं ये ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि इन्हीं चारों से इर्द गिर्द आपके प्रश्न बनते ही बनते हैं। आप देखिए, आप बोलते हैं कि मनोवैज्ञानिक बहुत ढेर सारे हैं, हम सर कितने मनोवैज्ञानिकों के कथन याद करें, इसीलिए ये पांचवी ट्रिक आप लोगों को ध्यान में रखकर बनाई गई है कि बस इन चार मनोवैज्ञानिकों के कथन, वो भी कथन कैसे, रिपीटेड क्वेश्चन है, रिपीटेड। और आप हमारे लाइव सेशन को रात आठ बजे अगर अटेंड कर रहे होंगे तो आपके सारे डाउट, सारे जितने भी प्रश्न हैं सब आप सेटल करना। थार्नडाइक का एक एग्जांपल दूं आपको, देखिए ऐसा प्रश्न, थार्नडाइक का ये प्रश्न जो है ये हंड्रेड एंड टेन परसेंट बता रहा हूँ, वन थाउजेंड परसेंट बता रहा हूँ। अगर थार्नडाइक से प्रश्न आएगा तो इसी यही प्रश्न आएगा, रट लीजिए, घोट जाइए, जो भी कर लीजिए। इनका जो प्राथमिक नियम है थार्नडाइक का सीखने का नियम, अधिगम का जो सीखने का नियम है उसका प्राथमिक नियम, इन्होंने वैसे तो दो नियम दिए हैं, गौण नियम और मुख्य नियम जो है प्राथमिक और द्वितीयक नियम, लेकिन इनका प्राथमिक का यही तीन, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम, इसी से आपके प्रश्न बनते हैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट। और याद रखिए ये चार मनोवैज्ञानिक आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है UPTET CTET point of view से। तो ये पांच ट्रिक आप अगर फॉलो करते हैं मित्रों तो आप हंड्रेड नहीं हंड्रेड एंड टेन परसेंट श्योर है कि आप मनोविज्ञान और पेडागॉजी के जो पंद्रह पंद्रह प्रश्न हर सेक्शन में आते हैं, यानी टोटल नाइन्टी में से नाइन्टी प्रश्न आप सॉल्व करके और उसमें पूरे अंक हासिल कर सकते हैं। सो, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको सारे लाइव क्लासेस की अपडेट नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहेगी। और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। बाकी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहेगी, एग्जाम से पहले आपको पूरे तरीके से हम तैयार करा देंगे। धन्यवाद।